Hello guys, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में हम बात करेंगे mining को लेकर। जो लोग New Miners हैं, मींस जो लोग सोच रहे हैं कि हम जी पी यू mining कर लेते हैं या mining मशीन्स ले आते हैं या कंप्यूटर बना लेते हैं और उससे हम mining करेंगे, तो उनके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। ये जो भी मैं बात बताऊँगा आपको वो अपने एक्सपीरियंस से बताऊँगा, क्योंकि मैंने भी किसी को देखकर mining स्टार्ट की थी और मुझे उसमें क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े जो कि मैंने पहले नहीं सोचे थे। आप कुछ चीज़ स्टार्ट करते हैं तभी आपको उसके बारे में पता चलता है और आप दूसरों को बता सकते हैं। तो आज बात करेंगे मुझे क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े। अभी mining जब मैंने स्टार्ट की थी तो मेरे को बड़ी प्रॉब्लम आई इलेक्ट्रिसिटी को लेके। मीन्स लाइट्स बहुत जाती थी। लाइट चली जाएगी तो फिर आपका जो रिवॉर्ड है वो आपको नहीं मिलेगा। वो जितनी देर लाइट जाएगी वो उतना ही डिले होगा। और हमारे एरिया में लाइट की प्रॉब्लम एक्चुअली में अब कुछ ज़्यादा ही हो गई है, जिसकी वजह से उतना मेरे को रिवॉर्ड नहीं मिल पा रहा जितना मैंने सोचा था। दूसरा चैलेंज मुझे फेस करना पड़ा इंटरनेट को लेके। अगर इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, आपके पास अच्छा I S P नहीं है, मीन्स अगर सर्वर से कनेक्ट होने में वो ज़्यादा टाइम लगा रहा है, मीन्स पिंग अगर उसकी ज़्यादा है, तो भी मुझे कोई ख़ास रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। क्योंकि देखो, हम माइन जब करते हैं तो हमें मिलता है, आ, हम जितने शेयर्स सबमिट करेंगे उतना ही हमें रिवॉर्ड मिलेगा। <clears throat> तो ये भी मेरे को जो है नहीं पता था, कि मुझे बाद में पता चला। मैंने इंटरनेट को भी चेंज कराया, उसकी स्पीड भी मैंने इंक्रीज़ करी। तो ये सारी चीज़ें एक जो नया जो माइनर है, जो न्यू जो सोच रहे हैं कि हम मशीन लगा लेते हैं mining की, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। एक तो बिजली नहीं जानी चाहिए आपकी, दूसरा आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए। अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा नहीं है तो आपको प्रॉब्लम बिल्कुल हो सकती है। अब तीसरी चीज़ आती है इसमें कंप्यूटर की नॉलेज। देखिए, मुझे कंप्यूटर की नॉलेज है, इसलिए मेरी मशीन में कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं खुद ही सॉल्व कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने किसी से बनवाई नहीं है, तो इसलिए मुझे को किसी को इसको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, किसी के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं खुद ही ठीक कर लेता हूँ। लेकिन अगर आपको कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है, मीन्स अगर आपको नहीं पता कि आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स, जो आपके ग्राफिक कार्ड्स लगे हैं, जो राइजर्स लगे हैं आपके कंप्यूटर में, वो ख़राब हो गया है, कंप्यूटर केबल ख़राब हो गई है, ये बिल्कुल देखिए, जब हम हार्डवेयर नेटवर्किंग का कोर्स करते हैं ना, तो हमारी फर्स्ट क्लास में सिखाया जाता है कि कंप्यूटर को ठीक करने से पहले आप बिल्कुल स्टार्टिंग से देखना स्टार्ट करो। मीन्स अगर आपका कंप्यूटर नहीं चल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको उसे खोल के बैठ जाना है। ऐसा भी हो सकता है जिस प्लग से आपने उसको कनेक्ट किया है वो ख़राब हो गया। तो यही सारी चीज़ें हैं। पहले तो सोचते थे हम कि यार ये पता नहीं क्यों हमें सिखा रहे हैं, क्या काम आएगी, लेकिन अब पता चल रहा है कि हाँ भाई ये चीज़ें काम आती है।
तो इसकी भी नॉलेज आपको होनी बहुत ज़रूरी है कि आपके कंप्यूटर में कौन सा पार्ट ख़राब हो सकता है, और अगर ये बीप्स दे रहा है, ये इन बीप्स का क्या मीन्स है, मदरबोर्ड में अलग अलग बीप्स आ रही है, रैम ख़राब तो नहीं हो गई, बहुत सारी चीज़ें वो आपको खुद ही देखना पड़ेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक आइटम में कभी भी प्रॉब्लम आ सकती है। देखिए मशीन जो हम बनाएंगे, जो हम कंप्यूटर बनाएंगे स्पेशली जी पी यू mining करने के लिए, वो कंटिन्यूस चलता है, नॉन स्टॉप चलता है, बशर्ते लाइट चली जाए। लाइट चली जाएगी तो वो बंद हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इसलिए उसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, उसको देखना बहुत ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए कि प्रॉब्लम क्या हो सकती है। अब बात करते हैं पैसे कितने मिलेंगे। मैंने जब mining मशीन, जब मैंने अपना कंप्यूटर तैयार किया, तब ethereum का रेट था फोर्टी सेवन हंड्रेड डॉलर्स। तब मैंने ये हिसाब लगाया कि मेरे पैसे जो हैं वो लगभग एक साल में पूरे हो जाएंगे। उसके बाद जो भी पैसा मिलेगा वो मुझे, वो मेरा बोनस है, मीन्स वो मेरी कमाई है। अभी तो पहले मुझे पैसे पूरे करने हैं। लेकिन अभी उसका रेट हो गया twenty four hundred dollars, means fifty percent वो डाउन आ गया है। तो अभी क्या हुआ है, <laughs> जो पैसा मेरा एक साल में रिकवर होना था वो दो साल में रिकवर शायद हो जाएगा, अगर ये ऐसा ही रहा तो। अगर ये और भी नीचे आ गया तो और ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये है सबसे बड़ा चैलेंज। में आपको सोचना चाहिए। तो बिल्कुल भी आपको लोन लेके या किसी से पैसे लेके ऐसे कभी भी इस बिज़नेस में मत आना। ये बिज़नेस है एक, ये ऐसा नहीं है कि आपके लिए कंप्यूटर काम कर रहा है और आपको वो माला माल कर देगा, आप करोड़पति बन जाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि मशीन चलेगी तो उसका बिजली का बिल भी आएगा, वो भी आपको देखना है, और उसकी मेंटेनेंस के लिए आपको चीज़ें लेके आनी पड़ेगी, उसको साफ़ करने के लिए आपको चीज़ें लेकर आनी पड़ेगी, उसको रखने के लिए अभी गर्मी आ जाएगी तो आपको ए सी भी चलाना पड़ेगा, तो ए सी का भी खर्चा आएगा। तो बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो देखने पड़ते हैं आपको, उसके बाद ही आप एक mining का कंप्यूटर आप बनाएंगे। अभी तो ठंड है, गर्मी नहीं है, इसलिए ए सी नहीं चलाना पड़ता, फ़ैन भी नहीं चलाना पड़ता। इनफैक्ट मैंने तो अपने ग्राफिक कार्ड्स के फ़ैन को भी थर्टी परसेंट पे किया हुआ है क्योंकि ज़रूरत नहीं है। लेकिन जैसे जैसे गर्म दिन आएंगे, गर्मी आएगी और तो बहुत ज़्यादा हीटअप होने वाला है, फिर सोचना पड़ेगा कि अब क्या करना है। देखिए अगर गर्मी आ गई और इसका प्राइस नहीं बढ़ता है, मीन्स अगर गर्मियों में भी ये बाईस बाईस सौ डॉलर या तेईस सौ डॉलर पे रहता है तो प्रॉफिट बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी पड़ेगी। किसी की भी बातों में मत आना कि बहुत सारा पैसा आता है ये वो, ऐसा नहीं है। आप अपनी जेब देखो पहले तो, आपके पास सेविंग होनी चाहिए। और ये पैसा जो आप मशीन लगाओगे ना, ये आपने दे दिया। आप अगर सोचोगे कि मैं मशीन बेच के पैसे वापस रिकवर कर लूँगा तो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मशीन जो है जो आप बनाओगे, आप सात आठ ग्राफिक कार्ड्स लेके आओगे, आप बहुत सारी चीज़ें लाओगे, ज़रूरी नहीं वो मार्केट में रीसेल हो जाएगी। हाँ, कोई माइनर खरीद ले तो वो बात अलग है। पैसा आपने मशीन जितने की बना ली, मीन्स कंप्यूटर आपने जितने का भी बना लिया, पाँच लाख, छः लाख, दस लाख, वो आपने दे दिया पैसा, उसको अब रेट बढ़ेगा तो वो रिकवर होगा, अगर रेट डाउन हो जाता है तो आपका सीधा सीधा लॉस होगा। अब हम बात करते हैं एक और चीज़ की, वो है कि mining आप कौन से कॉइन की करोगे और कौन से पूल पे करोगे और कौन से माइनर से करोगे। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है एक दूसरे पे और इन्हीं चीज़ों के ऊपर आपका प्रॉफिट डिपेंड करता है। हम एग्जाम्पल लेते हैं, हम माइन करेंगे ethereum को etherminer पे, पूल होगा etherminer और ऑपरेटिंग सिस्टम hive os, और माइनर होगा, बहुत सारे माइनर्स हैं, मैं यूज़ करता हूँ nb miner. तो हम etherminer pool है, nb miner miner है और hive O S operating system है। ये तीन चीज़ों पे मैं माइन करता हूँ। मीन्स ये तीनों चीज़ें ज़रूरी है माइन करने के लिए। जो मेगा हैशेज़ मुझे nb miner पे मिल रहे हैं वो ज़रूरी नहीं मुझे किसी और माइनर पे मिले। तो ज़रूरी नहीं ethereum पे जो मेगा हैशेज़ आपको मिल रहे हैं वही मेगा हैश आपको दूसरे कॉइन पे भी मिले, ऐसा नहीं है। Same mega hash means same power machine की, ज़रूरी नहीं आपको दूसरे माइनर पे भी मिले। मीन्स जैसे मैं nb miner use कर रहा हूँ, बी माइनर भी है, टीम रेड माइनर भी है, बहुत सारे माइनर्स हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं आपको हर माइनर पे सेम स्पीड मिलेगी। तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। आपने एक माइनर बनाया है, खुद असेंबल किया है कंप्यूटर, और आपने उसको किया है ethereum माइन करने के लिए असेंबल, तो उस पर दूसरा कॉइन माइन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। मीन्स आपको उतना उसमें प्रॉफिट नहीं मिलेगा। ये भी बात ध्यान में रखने वाली है। सपोज कीजिए ethereum माइन होना बंद हो गया, अगर टू पॉइंट ज़ीरो आ गया ethereum का, ethereum माइन होना बंद हो जाएगा, उसके बाद आप क्या करोगे मशीन का? तो कोशिश ये करते हैं कि ethereum बंद होने से पहले हम अपना पैसा पूरा कर ले मशीन का, उसके बाद चलती रहेगी। अगर बंद भी हो जाता है दूसरा कॉइन माइन करते हैं, कोई बात नहीं, स्पीड कम होगी तो हमें दूसरी मशीन लगानी पड़ेगी। सेम पावर हर कॉइन पे नहीं आएगी, हर किसी माइनर पे नहीं आएगी। ये सारी चीज़ें कंसीडर करने वाली है। आप ये सोच समझ के ही अपना mining में आइए, उस पैसे के साथ आइए जो अगर आपका नुकसान हो जाता है तो आपको दुख कम हो। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही था। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, आपके लिए मैं ऐसी वीडियोस और भी लेकर आता रहूँगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप कमेंट करके क्वेश्चंस कर सकते हैं और अगर मुझे लगा कि मुझे वीडियो बनानी चाहिए तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूँगा।